अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब सही सलामत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Falafel और hummus की रेसिपी। ये एक्चुअली मिडिल ईस्ट की रेसिपी है। आप इसे अरब की पकौड़ा भी कह सकते हैं। और ये जो Falafel है ये hummus के साथ खाया जाता है या फिर पीटा ब्रेड के साथ खाया जाता है। बहुत ही टेस्टी बनते हैं, हेल्दी है, बनाना बहुत ही आसान है। आप इसे बना के फ्रीज़ में भी रख सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। मैं वो रेसिपी बाद में दिखाऊंगी कैसे आप स्टोर कर सकते हैं। चलिए अभी इस रेसिपी को शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे दो कप जो कबूली चना है उसको मैंने भिगो के रखा था, पूरी रात मैंने भिगो के रखा था। तो अभी हम इसमें इसको इसे सॉफ्ट करना है ताकि आसानी से जिसका जो छिलका है उतर जाए। इसी तरह हमें सॉफ्ट करना है। उसके बाद हम एक मिक्सर जार लिया है और उसमें भिगा हुआ चना हम डाल रहे हैं पेस्ट करने के लिए। इसके साथ कुछ चीज़ें मिलाएंगे। तो यहाँ पे मैंने दो प्याज लिया है काट के और एक मुट्ठी धनिया पत्ता लिया है। ये मैंने मोटा वाला धनिया लिया है, आप नॉर्मल धनिया ले सकते हैं। और कुछ लहसुन की कली और हरी मिर्ची डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से डालें। दो टेबल स्पून lemon juice यानी नींबू का पानी, नींबू का रस, नमक डाल रही हूँ टेस्ट के हिसाब से। हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, एक टीस्पून धनिया पाउडर और एक टीस्पून जीरा पाउडर डाल रही हूँ। दो टेबल स्पून राइस फ्लोर डाल रही हूँ, चावल के आटा। ये ऑप्शनल है, आप अगर ना चाहे तो ना डाल सकते हैं। और half teaspoon baking soda, baking soda आपको ज़रूर डालना है। इसे अच्छी तरह से पेस्ट कर लेना है। अब देख रहे हैं ये दरदरा सा पेस्ट है, इसी तरह दरदरा सा रखना है, ज़्यादा महीन बिल्कुल नहीं करना है। तो इसी तरह बाकी जो चना था वो भी मैंने पेस्ट कर लिया है और थोड़ा सा मैंने बाकी रखा है hummus के लिए। तो अभी हम इसे एक बर्तन में डाल लिया है और अभी इसे हम कुछ देर के लिए फ्रीज़ में रखेंगे। जब तक हम hummus तैयार करते हैं तब तक हम इसे फ्रीज़ में रखेंगे। और hummus के लिए यहाँ पे मैंने आधा कप भिगा हुआ चना लिया है। जो Falafel मैंने बनाया था उसमें से आधा कप मैंने एक्स्ट्रा रखा था। तो अभी मैंने one one fourth teaspoon baking soda डाला है और बेकिंग सोडा डालने से ये बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं, तो बेकिंग सोडा ज़रूर डालें। और अभी चार पाँच व्हिसल आने तक इसे बॉईल कर लेना है। तो जब बॉयल जब तक बॉईल हो जाए हम Tahini तैयार करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ सफ़ेद तिल लिया है, तो इसे थोड़ा सा फ्राई कर लेना है।
ज़्यादा ब्राउन बिल्कुल ना करें, हल्का सा ब्राउन जब हो जाए तब इसे आ, अभी देखिए हल्का सा ब्राउन हो गया है। तो इसे थोड़ा सा ठंडा करने के बाद हम मिक्सी जार पर इसी तरह पाउडर बना लेना है। तो पाउडर बनाने के बाद अभी देखिए ज़्यादा महीन नहीं है, हम इसमें डालेंगे ऑलिव ऑयल और थोड़ा सा नमक डालेंगे। तो अभी मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ और तकरीबन दो तीन चम्मच tea spoon table spoon olive oil डाल रही हूँ। इसे फिर से चलाना है, इसे स्मूथ एक पेस्ट तैयार करना है। तो अभी देख रहे हैं ये स्मूथ पेस्ट बिल्कुल तैयार है। तो ये Tahini हमें hummus बनाने के लिए चाहिए। तो अभी हम hummus तैयार करेंगे। जो मैंने चना बॉईल किया था वही चना मैं मिक्सर जार पर डाल रही हूँ। और चना डालने के बाद इसमें थोड़ा सा नमक डालें, स्वाद के हिसाब से नमक डालना है। चार पाँच टेबल स्पून lemon juice डाल रही हूँ। इसे पेस्ट कर लेना है। तो अभी देखिए पेस्ट हो गया है। तो अभी हम डालेंगे दो टीस्पून Tahini, जो अभी मैंने तैयार किया था Tahini, वही से मैं डाल रही हूँ दो टीस्पून। और डालना है ऑलिव ऑयल। तो दो टीस्पून मैं अभी ऑलिव ऑयल डाल रही हूँ, क्योंकि Tahini में ऑलरेडी ऑलिव ऑयल है तो ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। तो इसे फिर से पेस्ट कर लेना है, मतलब चला लेना है। तो अभी देखिए और स्मूथ हो गया है। तो अभी हम चेक करेंगे ये ज़्यादा गाढ़ा है, तो मुझे लग रहा है थोड़ा सा ज़्यादा गाढ़ा है। तो मैं थोड़ा सा इसे ठंडा पानी मिक्स करूँगी। जो इसे ठंडा पानी ही मिक्स करना है, यानी फ्रिज का पानी। तो फ्रिज का ठंडा पानी में दो टीस्पून डाल दिया है। अभी थोड़ा सा और चला लेंगे ताकि और स्मूथ हो जाए। तो अभी देखिए परफेक्ट कंसिस्टेंसी है, इसी तरह कंसिस्टेंसी रखना है hummus का। तो अभी एक बर्तन में डाल के इसे जैसे मैं कर रही हूँ बिल्कुल उसी तरह बीच में थोड़ा सा जगह तैयार करना है। इसे गार्निशिंग के लिए हमें ऑलिव ऑयल और कुछ क्यूमिन पाउडर यानी जीरा पाउडर और रेड चिली पाउडर डालना है। तो अभी मैं ऑलिव ऑयल डाल रही हूँ थोड़ा सा, अभी रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ ये गार्निशिंग के लिए, और टेस्ट भी बहुत ही अच्छे थे इसमें। और थोड़ा सा जीरा पाउडर डालना है ऊपर से। तो ये अभी hummus बिल्कुल तैयार है। तो अभी हम बनाएंगे, तैयार करेंगे Falafel. तो मैंने फ्रिज से निकाल लिया है इसे। तब इसका बॉल बनाना है। आप साइज़ आपके ऊपर डिपेंड करेगा, आप बड़ा साइज़ बनाना चाहे या छोटा। तो मैं मीडियम साइज़ का बना रही हूँ।
तो इसे अच्छे से बॉल करें या आप चपटा साइज़ की बना सकते हैं, आपकी आप, आपके ऊपर डिपेंड करेंगे आप कौन सी साइज़ का बना बनाना चाहे। तो मैंने राउंड बॉल तैयार कर लिया है। तभी इसे फ्राई कर लेना है। तो मीडियम आंच पर इसे फ्राई करें। जब ये हल्का सा ब्राउन हो जाए तभी आंच धीमी करना है, क्योंकि ये ऊपर से क्रिस्पी बनेंगे और अंदर से सॉफ्ट बनेंगे। तो अभी हल्का सा ब्राउन हो गया है, तो अभी धीमी आंच पर फ्राई करना है, क्योंकि ऊपर हमें बिल्कुल डीप ब्राउन करना है इसे और क्रिस्पी करना है ऊपर। तभी देख रहे हैं इसका कलर बिल्कुल डीप ब्राउन हो गया है, तो ये फ्राई हो गया है। तो इसी तरह सारे फलाफल को हमें फ्राई कर लेना है। तो देखिए मैंने पूरी तरह से इसे तैयार कर लिया है फलाफल, और अभी हमें इसे हुमूस के साथ सर्व करना है, क्योंकि फलाफल हुमूस के साथ ही खाए जाते हैं और पिटा ब्रेड के साथ खाए जाते हैं। तो आपको जो पसंद है पिटा ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं फलाफल और हुमूस। तो इसी तरह फलाफल तैयार करिए, बनाना बहुत ही आसान है। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएंगे। फिर एक नई रेसिपी के साथ हाजिर होंगे। तब तक आप खुश रहे और स्वस्थ रहे। अल्लाह हाफिज़।